नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ।
क्या सरकार आम लोगों की भलाई के लिए निजी संपत्तियों को संविधान के अनुच्छेद उनचालीस बी के तहत अधिग्रहण कर सकती है? मामले पर सुप्रीम कोर्ट की नौ जजों की बेंच ने मंगलवार को उन्नीस सौ अठहत्तर में दिया गया अपना ही फैसला पलट दिया। सी जे I D Y Chandrachud की अध्यक्षता में नौ जजों की बेंच ने सात एक के बहुमत से फैसला सुनाया। कोर्ट ने कहा कि हर निजी संपत्ति को सामुदायिक संपत्ति नहीं कह सकते। कुछ खास संसाधनों को ही सरकार सामुदायिक संसाधन मानकर इनका इस्तेमाल आम लोगों के हित में कर सकती है। बेंच ने उन्नीस सौ अठहत्तर में दिए जस्टिस कृष्ण अय्यर के उस फैसले को खारिज कर दिया जिसमें कहा गया था कि सभी निजी संपत्तियों पर राज्य सरकारें कब्जा कर सकती है। सी जे आई बोले, पुराना फैसला विशेष आर्थिक समाजवादी विचारधारा से प्रेरित था। हालांकि राज्य सरकारें उन संसाधनों पर दावा कर सकती है जो भौतिक हैं और सार्वजनिक भलाई के लिए समुदाय द्वारा रखे जाते हैं। C J I D Y Chandrachud, justice Hrishikesh Roy, J B Pardiwala, Manoj Mishra, Rajesh Bindal, S S C Sharma और ऑगस्टिन जॉर्ज मसीह ने बहुमत का फैसला सुनाया। जस्टिस बी वी नागरत्ना ने बहुमत के फैसले से आंशिक रूप से असहमति जताई, जबकि जस्टिस सुधांशु धुलिया ने सभी पहलुओं पर असहमति जताई। बेंच सोलह याचिकाओं पर सुनवाई कर रही थी, जिसमें उन्नीस सौ बानवे में मुंबई स्थित प्रॉपर्टी ओनर्स एसोसिएशन द्वारा दायर मुख्य याचिका भी शामिल है। पी ओ ए ने Maharashtra housing and area development act अधिनियम के अध्याय एट ए का विरोध किया है। उन्नीस सौ छियासी में जोड़ा गया यह अध्याय राज्य सरकार को जीर्ण शीर्ण इमारतों और उसकी जमीन को अधिग्रहित करने का अधिकार देता है, बशर्ते उसके सत्तर प्रतिशत मालिक ऐसा अनुरोध करें। इस संशोधन को प्रॉपर्टी ओनर्स एसोसिएशन की ओर से चुनौती दी गई है।
इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।